मेश भागीदारी में नए प्रस्ताव प्राप्त होंगे मिथुन लंबे समय से अटके संपत्ती संबंधी कार्यों के लिए दिन अनुकूल रहेगा निजी प्रयासों से अपने बल्बूते उन्नती करने में सफल रहेंगे आयव्या में संतुलन बनाए रखे राजनीती में हुनर आजमाना चाहिए कर्क आपकी ज्यादा बोलने की आदत के कारण काम बिगड़ सकते हैं कारेस्थल पर आर्थिक मामलों में जवाब दे ही बढ़ेगी विरोधियों से सतर्क रहे सुख के साधनों की प्राप्ती संभव है अंजाने में हुई गल्तियों से दुखी होंगे परिवार में आपको महत्व कम मिलेगा आर्थिकार्यों में विशेश सफलता मिलेगी संतान की चिंता से मुक्ती मिलेगी किसी से सहयोग की आशा ना करें जीवन साथी से मत बेद दूर होंगे कन्या किसी अनुभवी व्यक्ती का मार्गदर्शन मिलने से पराक्रम में व्रद्धी होगी सामाजिक शित्रों के कारे पूर्ण होंगे जोखिम जवाबदारी के कामों से बच कर रहें बिना अनुमती बीच में बोलने से बचें तुला समाज में सम्मान के अफसर प्राप्त होंगे विश्वस्निय व्यक्ती का सहयोग मिलने से हर्श होगा परिवार में मांगले कारियों की योजनाय बनेंगी संतान के उन्नती खुशी प्रदान करेगी विश्चिक अपनी आदतों से जीवन साथी को ना खुश करेंगे सुकसाधनों पर खर्च होगा सोचे हुए काम समय पर बनेंगे बौधिक चिंतन से आशंकाएं दूर होंगी व्यापार अच्छा चलेगा दूसरों की देखा देखी ना करें धनू अपने काम से काम रखें दूसरों के निजी मामलों में दखल ना दें व्यापारी के स्थती संतोष जनक रहेगी कारेस्थल पर पर परिचित व्यक्ति का सहयोग आपकी परिशानियों को दूर करेगा दुर्व्यसनों से दूर रहे मकर आज कला की तरफ रुजान होगा व्यापार में नए अनुभंद लाब प्रधूंगे आय में व्रत्धी के योग बन रहे हैं प्रतिष्ठित व्यक्ती से मेल जुल बढ़ेगा वाद विवाद में ना पड़े वहान का प्रयोग साफधानी से करें कुम्ब दिन शुब है व्यापसाइक सफलता से हर्श होगा जवाबदारी के कारे ठीक से कर पाएंगे करियर में महितुपूर्ण यात्रा के योग बनेंगे परिवार में आपके द्वारा लिये गए निर्णै सही होगे मीन कारे सिथी से आत्मविश्वास बढ़ेगा वहान क्रय करने के योग बन रहे हैं पारिवारिक जीवन खुशाल रहेगा व्यापसाइक सफलता से हर्श होगा विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं